हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे चैनल पे बहुत ही मज़ेदार नई सी चटपटी सी रेसिपी के साथ। जो रेसिपी आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ, गारंटी है आपने कभी नहीं बनाई होगी। ये बहुत ही टेस्टी बनेगी, बहुत ही आसान बनेगी, कम से कम टाइम में बनेगी। तो चलिए शुरू करेंगे बनाना। सबसे पहले हमें लेना है बेसन, जो कि मैंने आधा कप से थोड़ा अधिक लिया है। इसी के साथ थोड़ी सी इसमें मैंने डाला लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक और दो पिंच के लगभग बेकिंग सोडा। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही मिक्स करेंगे, ज़्यादा हमें इसे पतला बैटर नहीं बनाना है, हमें एक पेस्ट की तरह गाढ़ा सा बना लेना है। इस तरीके से दो से तीन चम्मच पानी डालते हुए इसे मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए इस तरीके से एक गाढ़ा सा पेस्ट हमें तैयार कर लेना है, जैसा कि मैंने किया है यहाँ पे। अब हम एक गिलास लेंगे जिसमें ये पॉलीथीन डालेंगे, कोई भी बैग पॉलीथीन का डालेंगे इस तरीके से, और जो पेस्ट तैयार किए हैं उसको भी इसमें डाल देंगे। इसे हम कीप की तरह तैयार करेंगे इस तरीके से कीप बैग एक बना लेंगे और इसके किनारे पे हम थोड़ा सा कट का निशान लगाएँगे, लेकिन अभी नहीं, जब बनाएँगे तब। तब तक हम ग्रेवी के लिए कढ़ाई में तेल को गर्म करेंगे, जिसमें सूखे मसाले खड़े लौंग, दालचीनी, इलायची, तेज़पत्ता डालेंगे, थोड़ी सी हींग और क्रश किए हुए लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, इनको हम हल्का सा भून लेंगे। फिर हम इसमें प्याज कटी हुई डालेंगे। प्याज को भी हम चला करके भुनेंगे। दो से तीन मिनट हमें ऐसा करके इनको भून लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से कश्मीरी लाल मिर्च, बढ़िया सा, ताकि कलर आ जाए। इसे बहुत ही अच्छी दिखेगी हमारी जो रेसिपी बनेगी। इनको हम मिक्स कर लेंगे, एक मिनट फिर से भून लेंगे। और अब यहाँ पे डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े टमाटर का पेस्ट बनाया था, थोड़ा सा मैंने नमक डाला और हल्दी पाउडर, इसी के साथ धनिया पाउडर भी। टमाटर को आप काट कर भी डाल सकते हैं। और नमक यहाँ पे हमें पूरी तरीके से मिला लेना है जितना हमें स्वाद के अनुसार चाहिए। इन सारी चीज़ों को भी हम अच्छे से मिलाएंगे, दो से तीन मिनट तक भूनते हुए ऐसे चलाएंगे। तो भूनते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। तो मैंने यहाँ पे एक कप के लगभग पानी मिलाया है। ग्राइंडिंग जार में मैंने जो टमाटर पीसा था उसी का पानी मिला के एक कप पानी। और अब गैस को लो करेंगे और ये जो हमने बैग बनाया है कीप का, इसको काट करके इस तरीके से इसमें हम बेसन के पेस्ट को गिराते जाएंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे, क्योंकि नीचे से जो मसाले हैं वो जले नहीं, आराम से पकते रहें। और ऊपर से हम ये बेसन का पेस्ट इस तरीके से गिराते जाएंगे। तो आपने देखा बहुत ही आसानी से सारे पेस्ट को मैंने गिराया और दो से तीन मिनट मैंने लो फ्लेम पे ढक के भी पका लिया इनको।
और अब ये बहुत ही अच्छे से टेक्सचर में आ गए हैं, ये टूटेंगे बिल्कुल भी नहीं। इसी के साथ हमारे मसाले भी इसमें अच्छे से पक गए हैं। अब हमें इसमें ग्रेवी के लिए पानी मिला लेना है, जितनी हमें ग्रेवी चाहिए। तो मैंने बेसन के घोल वाला पानी गर्म किया था, लगभग डेढ़ कप मिलाया है। इसी के साथ गरम मसाला पाउडर और हरी कटी हुई धनिया पत्ती, इनको हम धीरे से चलाएँगे और अच्छे से मिला करके ढक देंगे, पकने देंगे इसको मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट। और ये देखिए बढ़िया सा उबाल आ गया है और अब हम इसे कह सकते हैं बेसन की हमारी चटपटी स्वादिष्ट ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनके तैयार है। जी हाँ फ्रेंड्स, बेसन की सब्ज़ी आपने कई तरीके से बनाई होगी, लेकिन ये तरीका बहुत ही अलग है, बहुत ही आसान है और सिंपल है। जब कभी भी कोई सब्ज़ी समझ में ना आए बनाने को तो आप बेसन की सब्ज़ी इस तरीके से बनाकर खाइए, बहुत टेस्टी लगते हैं। तो अब हमारी ये सब्ज़ी खाने के लिए तैयार है। आप इसे रोटी चावल किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसे चावल रोटी के साथ सर्व किया और मैं इसे टेस्ट करके बताती हूँ कि ये खाने में कैसे लग रहे हैं। तो मैंने टेस्ट किया, ये वाकई में बहुत ही अच्छे बने हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से और कम टाइम में हमारी टेस्टी सी बेसन की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। आप भी इस विधि से ज़रूर बनाइए। जब कभी बेसन की सब्ज़ी बनाइए तो बार-बार ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे, अगर आप एक बार बनाकर खा लिए इसे तो। और इसी के साथ फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी ये रेसिपी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा वीडियो, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।